दोस्तों, आज आप लोग के लिए बहुत ही उपयोगी टिप्स लेके आई हूँ। रोज काम आने वाला है तो इस टिप्स को पूरा करने के लिए 250 ग्राम घी ले लें। इसमें दो कैंडल डाल देना है और थोड़ा सा कपूर डाल देना है। मेल्ट कर लेना है। कपूर की वजह से बहुत अच्छी स्मेल आ जाती है इसमें। अब इसको सेट करने के लिए इस तरह का सिलिकॉन वाला मोल्ड भी लिया जा सकता है या आइस जमाने वाला भी ट्रे यूज़ कर सकते हैं। रुई की बाती ले लेनी है, नीचे से हल्का हल्का इसको फैला देना है ताकि आसानी से बैठ जाइए। अब मेल्ट किया हुआ घी डाल देना है इसमें। फ्रेंड्स, बहुत ही उपयोगी टिप्स है, इसको ज़रूर आजमा के देखिएगा। तो अच्छे से सारा रुई रख दिया है, रुई की बाती रख दी है, घी डाल दिया है, आधा घंटा इसको फ्रिज में रख देना है। आधे घंटे में एकदम अच्छे से सेट हो जाता है। खुद ही देख लीजिए, एकदम आसानी से निकल रहा है और बहुत अच्छी कपूर की खुशबू भी आ रही है। तो फ्रेंड्स, इसको बना करके आप एयर टाइट डब्बे में महीनों स्टोर कर सकते हैं, फ्रिज में लेकिन करना है स्टोर। और जब ज़रूरत हो जला लिया, इसको पूजा के साथ साथ लिविंग रूम में भी जलाइए, बहुत अच्छी खुशबू आती है, घर से निगेटिव एनर्जी बाहर निकल जाएगी।